हेई देर काईस वेल्कम बैट टूर चैनल है आज हम आचुके हैं माइनक्राफ्ट हाटकोर का एक और नय एपिसोड लेए का और इस एपिसोड में हम बनाने वाले हैं येस येस आपने टाइटल बिलकुल सही सुनाया हम बनाने वाले हैं एक फुल डाइमंड बीकन yes diamond का beacon now this will be really hard क्योंकि मेरे को दिन भर yes दिन भर बैट के मेरे को यह grind करना पड़ा यह diamond इखटा करना पड़े and मैं तुमको पूरा clip दिखाऊंगा यह पूरा real है मैंने सच में mining किया यार इतनी जादा as you can see हमारे पास थोड़े से diamond पहले से पड़े गए 64 64 and 1 दो स्टैक पड़ा हुआ हमारे पास जो हमने अपने 100 सीरीज में collect किया था बट इतना सा enough नहीं है यह बहुत कम है हमारे पास स्रिफ 129 है yes 129 तुमको बहुत लग रहा होगा बट यार स्रिफ 129 हमें टूटल चाहिए 1476 yes 1476 इतने सारे diamond चीह हमको जो कि equal होगा 168 blocks के या 168 diamond blocks के equal होगा यह हम यह challenge को complete कर पाएंगे अगर तुम यह video देख रहे हो तो हाँ हमने शायद इस challenge को complete कर लिया है अगर यह video नहीं अपलोड होई तो of course मैंने यह challenge को complete नहीं किया होगा तो चलिए without किसी बखवास के video को आगे ब हमारे लास्ट वीडियो में यप लास्ट माइंट्राफ्ट के वीडियो में हमने क्या ग्राइंड किया था गाइज हमारा खुद का फॉर्चुन थ्री वाला पिक एक्स भूल गए फॉर्चुन थ्री वाला पिक एक्स है यार हमारे पास और इस पिक एक्स मदद से हमको बहुत सारे डायमंड मिलेंगे इन सारे डायमंड को आपन स्टोर कर देते कहीं पर यार किसी सिक्योर जगा में एक काम करते हैं इनके लेना नया चेस्ट बनाते हैं यह बन गया हमारा चेस्ट इसको ऊपर लेके आ जाते हैं और इसको यहां रख देते हैं और इसके अंदर रहेंगे ह हमो helper कर रहा है घला ऐबनाruk का अधर में गलती से फूल हो गया तो मेरे को बारबार चेंज नहीं करना पड़े गई ओके वन थ्री ओके तीन से हमको 6 मिल गया अल्मॉस्ट डबल अल्मॉस्ट क्या या टोटली डबल मिल गया यार चलो अपने रेड्स्टोन को भी जल्दी से अपन ब्लॉक बना लेते हैं ताकि हमारे पास पेस रहे ताकि हमारे पास सारे के सारे और से रहे ओके इस तरीके से हम अपने हर उस टनल को जिस टनल में हम गया अभी तक लॉक कर देंगे ताकि हम यहां से वापिस ना सके टनल में ना गुसे हमको याद रहेगा कि हमें यहां नहीं जाना है एक चैलेंज करते हैं यार चलो देखते है कि हमको वन आवर की माइनिंग में कितना सारा डाइमंड मिल सकता है एस वन आवर रियल टाइम की बात कर सकता है ले ठाइमंड इस जोड़ना चाहिए न मेरे निंग को घर ले जाके अराम तोड़ सकूं तब मेरे पस ज्यादा चीज़ें आएंगी यार मैं भी ना को अपना बेकार का साथ दिमाग लगा दिया इससे अच्छा मेरे को हर चीज को सिल्टस से तोड़ना चीए इससे हम ज्यादा से ज्यादा चीज़े कलेक कर पाएंगे और हमको इस क्राफ्टिंग टेबल की जरुवत नहीं है मैंने क्राफ्टिंग टेबल इसलिए लेकर आया हमारे जितना भी एकसपी जाएगा अभी इन सबको एकसपी नहीं आइमीन हमारा अभी जितना भी एफिशेंसी जाएगा वह सब वापिस आ जाएगा जब आप इसको घर ले जाके माइन करेंगे फिर से लुइक एट गाइस हमको ओर डायमंड मिल चुका है इस पूरे घंटे का हमारा ही फck मारा भी warrant मिल है हमें को looks like it's an 8 win 8 win है यार हमारे पास very good okay तो हमारे पास 8 diamond collect हो चुके है yes finally हमको 8 diamond मिल गए इसमें देखेंगे हमको कि actual में हमें कितने diamonds मिले हैं घर जाके देखेंगे उस चीज़ को okay let's see कि अब हमें कितना मिला है I think कि यह 8 win होना चाहिए बट यहां पे एक iron पड़ा हुआ है देखते हैं कितना है one two three four and मैं eight भूल रहा था ब्रो यह तुसरी पांच निकला and look at that guys some more diamond देखते हैं यहां पर कितना है एक है ओके दो तीन चार एंड फिर से यार उस समय पांच मिला और इस बार चार मिला यह क्या किसमत हो गई यार मेरी इतना कम-कम diamond मिल रहा है इसके पहले तो eight मिल रहा था अब स्रिफ चार और पांच and और diamond मिल यह अपने को देखते हैं इस बार कितना मिला one two and three and four and five and six diamonds total हमारे पास 26 diamond और आ चुके हैं एक घंटा होने में स्रिफ दस मिनट बचा है गाइस देखते हैं अभी हमको और कितना मिल सकता है यार पांच और diamond मिल गए यार नाइस पूर और diamond इस बार कितने हैं एक दो तीन चार पांच शायद हमारा लखी नंबर यार बार बार पांच मिल रहा और इसके साथ एक घंटा पूरा होता है और हमको मिल चुके हैं 41 diamond और इसको एक बार घर ले जाके देखते हैं यह total कितने diamond बनते हैं हमको और भाई तुम यहां कैसे आ गए और मेरे घर पर आज बड़े दिनों बाद तुम्हारी मुलाकात हुई है हमसे सब कैसा चल रहा है भाई है तुम्हारा और यह lead तुम मेरे ले लेके आयो ना लेकिन मेरे पास पता है बहुत lead है इसलिए मैं इस बार तुमक में कितने diamonds मिले हैं let's find out guys कितने diamonds मिल पाए हमको एक घंटे में पॉप रे सो एक घंटे में हमने manage कर लिया 103 diamonds collect करना हमने एक घंटे में manage कर लिया अरे वांडरे trader कहां गया अरे यह leader अभी तो था अरे यार मैंने उसको मारी देता यार मैं उसको कम से कम उसके leads तो मिल जाते well anyways वो तो चले गया guys तुम लोग मत जाना यहां से क्योंकि अभी हमारा सफर बहुत लंबा है हमें अभी बहुत सारे diamonds और इखटा करने 103 diamonds मिल चुके हमको हमारे इस वाले trip से जल्दे से इसका मैं block बना देता हूं कि ब्लॉक बहुत जादा सुन्दर दिखता है और इतने सारे ओल भी मिले हैं अपने को क्या वोलती हो अपने pickaxe को repair कर ले चलो एक काम करते हैं अपने सारे pickaxe को repair कर लेते हैं अपने दोनों pickaxe को I mean तो मेरा क्या था प्लान में तुमको दिखा देता हूं मैं यह सारे ओर्स लोंगा मैं इनको ऐसे place करूंगा तो यह था मेरा प्लान अब मैंने इतने सारे और से खटा कर ले अब देखते हमको total कितना जादा या फिर कितना हमको कम को मिल सकता है let's find out को कि गिरना नहीं है बबा और देखते यार exp भी कितना मिलेगा क्योंकि हमारा भी 60 लेवल है ना देखते हमारा लेवल कितना बढ़ता है मुझे तो ऐसा लग रहा है मेरा inventory फूल हो जाएगा और को सारा नीचे गिरने लगेगा बहुत जल्दी फूल हो ज 6 7 8 9 10 10 almost 11 stacks of coal collect कर लिया है इन सब का मैं ब्लॉक बना देता हूं जल्दी से 64 blocks of coal और यह रहे मैंने जो पहले collect किये थे इन सब को मैं अंदर store कर देता हूं ताकि मैं इन सब को बाद में ले सकूंग को कि सो in total हमने day 1 में सिर्फ 24 block collect कर पाया है क्योंकि यार मुझे बहुत नीन सारे diamonds collect कर सकते हैं दे टू हमारा बहुत सिंपल था मैंने कुछ तीन घंट माइनिंग की और मेरे को almost तीन सैट ही गया दो स्टाइकन उससे प्लस के diamonds के blocks मिल गाए मेरे को इसी box के अंदर तोड़ते हैं हमने सारी चीजों को तो यह मैंने लगा दिये diamonds तो गाइस फाइनली हमने सारे diamonds को लगा दिया और अब देखते हैं हमको कितना जादा हमारे fortune 3 वाले pickaxe diamond मिल सकते हैं राइट ना हमारे पास 24 diamonds है वह इसलिए क्योंकि मैंने गलती से कुछ diamond तोड़ भी दिये थे कोई बात नहीं हम देखते हैं हमको इसके अलावा कितने और diamonds मिल सकते हैं ओके तो मैंने अपना सारा समान जो कि मेरे को जरूरी नहीं था इस समय वह रख दिया है अपने chest में आप देखते हैं हमको कितने सारे diamonds मिले हैं सच में यार यह बहुत satisfying diamonds को ऐसे उता हुआ देखना इन टोटल हमारे पास है 329 एंड इन 329 डायमंड से हम इन टोटल 36 डायमंड ब्लॉक्स बना पाए और हमारा grand टोटल होता है 60 डायमंड ब्लॉक्स का और अब हमें चाहिए 927 ताकि हम अपना पूरा पूरा डायमंड बीकन बना सके माइनिंग के पार्ट को skip करना चाहता हूं क्योंकि यार मुझे अभी अभी याद है कि बीकन बनाने के लिए चाहिए होता है नेधर स्टार और नेधर स्टार मिलता है हमको विदर को मानने से और अभी तक हमने ना विदर मारा है ना ही कोई प्लान बनाए कि हमको विदर को कैसे या कहां मारना है आइम थिंकिंग के मैं थोड़ा चीकी और गंदा सा टेक्टिक यूस करूँ और उसको एंड वर्ड में मार दू जहां से वह बिल्कुल एक्सकेप ही ना कर पाए वैल इ मैं उस घर के अंदर नहीं करूँगा हरे वाले क्योंकि वह बहुत चोटा हो गया यार उत्ते चोटे जगे पर हमारा नहीं बनेगा इसलिए अपन थोड़ा इस एरिया को बढ़ा करेंगे अब आता है मेरा बेस्ट एंड फेवरेट पार्ट मैं डाइमंड की स्ट्रिप माइनी करूँगा दूड हम लेवल 70 पहुंच चुक है मुझे नहीं पता कि डामेंड को माइन करने से इत्ता जादा एक्स पे मिलता है और थिंक हमारे पास इनफ डामेंड हो चुक है अब कि हम उससे अपना एक डामेंड का बीकन बना सके लेट्स गो एंड मेक और बीकन आम थिंकिंग कि मैं क्यारा उसको यहां पर कहीं पर बनाऊं यहां बनाना करते हैं यहां बनाना कैसा रहे का जल्दी से अपने एरिया को फ्लाइट कर देते हैं अपन मैं अरिन क्यू कलेक्ट कर रहा। और gold क्यों कर रहे कर रहा था मक्यूंको बता आ देता हूं है यह देखो Torces कितने Zeus कुछ पॉल्स्टा ओहरे यह कहा उया यूमग मेरे साथ रहेगा लगते हैं यह destiny थी हमारा नाइस मिर्त लिटरली एक ऊंप है कहında में हैं यूड हैba campeonman के लिए मैं भी देखता हूं यह कैसे हमारा पैटनी बनता है आज है भाई येस एक और दोस्ट बन गया हमारा और सम रिजन मेरे सारे अचीवमेंट अर इससे मैंने जब फाइल को अपने सारे तो मेरे जितने भी अचीवमेंट थे सारे के सारे रिशाट हो गए और अगर तुम चाहो तो मैं हाई पिक्सल में भी अब खेल सकता हूं इस खुट्टे का नाम नहीं सोचा यार मैंने कमेंट सेक्षिन में तुम इसका नाम बता देना जो सबसे पहले नाम बताएगा मैं वह वाला नाम इसका रख दूँगा तो इसके नाम का जिम्मेदारी तुम लोगों के हाथों में है I think मैंने हमारे इस एरिया को काफी फ्लाइट बना दिया और अब टाइम आचुकर हमारे बीकन को एक्चुली में बनाने का एंड हमारा बेसिक स्ट्रॉक्चर बन चुका है एक बीकन के लिए लेकिन हाँ आई नो तुम लोग क्या सोच रहो यार बीकन कहा है चलो तो फिर एक ट्रिप लेते हम नेदर की तरफ तो हम अपने नेदर में आ चुके हैं हमको इन से दूर रहना है और हमको तो बिदर स्केलेटन को डूंड ना है ताकि हम उनको मा अपक्र ब्लोक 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 नइन ने नहीं रुको रुको वहीं रुको पुद से और भाय इतना भी जल्दी झाल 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 आइम सारी गाइस ये करना पड़ा तो दो विदर स्कल के साथ हम घर जा रहे हैं तुम लोग ने अगर मेरी सीरीज देखी होगी अरे अरे बाबा अगर तुम लोग ने मेरा वन हंड्रेड डे चैलेंज वाला सीरीज देखा है या सॉरी वीडियो देखा है तो तुमको पता होगा कि मेरे पास एक स्कल पहले से रखा हुआ मैं विदर से लड़ूंगा इस बार लेकिन अपने शार्पनेस वाले नहीं एक स्माइट की सौड बना के तो मैं जल्दी से जाके स्माइट की सौड बना लेता हूँ एक टाइम था मैं शार्पनेस फौर के लिए मरता था ठीक है अनब्रेकिंग होफफुली लूटिंग टू ब्रो इस इस यही चाहिए था मुझे ओके तो हमारे पास माइट फाइव वाला एक सौड आ चुका है यार बहुत रात हो रही है जल्दी से हम इस विदर को मार दे तो मैं जल्दी से सोने जा सकूँ सबसे पहले हमें क्या करना है यहां पर नीचे डिक करना है तीन ब्लॉक अपने को इस वाले बेड्रॉक से नीचे जाना है तो यह रहा वन टू थ्री और इसके चारों तरफ डिक करना है आपके इस एरिया में डिक करने के बाद हमारे पास कुछ ऐसा स्रॉक्चर होगा आज लेट्स दूइट काईज वर्ण टू जैसी लगेगा भागना है और फिर यह एक्सकेप नहीं कर पाएगा लेट्सी पोशन और हमारा रेडी है फट जा फट जा भाई फट जा ए तुम लोग देखना मत उनर ओके यह फट गया तो यह बहुत आवाज कर रहा था इसने मैंने वाद सक दिया अब अपन नीचे आ सकते और इसको आराम से मार सकते बिना किसी दिक्कत के इसलिए मैंने इसका अलग से एपिसोड नी बनाई कि इसको मारना गायस कि तुम देख सकते हो चिपता जादा एजी है एंड तीगर हो खतम भी कर दिया हमने विदर को इतने सेकेंड में सबसे easy काम यहां पर wizard को मार नहीं था literally सबसे easy काम हमारा था विदर को मार नहीं शयाद मेरे को strength की भी जरुवत नहीं थी okay हम वापिस आचुके अपना nether star लेके शयाद हमको एक और obsidian की जरुवत पड़ेगी कोई बात नहीं हम बना लेंगा obsidian एक और यह रहा हमारा फोड़ा सा लावा जो कि मैंने बरबात कर दिया यह लावा कहां गया no one knows की वह लावा कहां यह कोई बात नहीं मैं और लेकर आ जाता हूं तो एक obsidian यहीं पर पड़ा हुआ था हमारे पास पूरे इंग्रीडेंट साब चुके हम अपना फॉर्स बीकन बना सकते हैं अब यह रहा हमारा फॉर्स बीकन बन गया जर्स इसको फाल तुमें जगा पर नहीं लगाना है हमको कोई टाइम वे इस नहीं करना है और हमको सीध बीकन अटर का इसमें क्या डालना चाहिए जर्य इस चाहिए आपने में रही और हम हों दो मैं वो ले देता हूं हेस्ट क्योंकि हेस्ट लगाने के बाद जो satisfaction मिलता है ना गाइस वो अलग है पहले सो जाते हैं पहले सो जाते हैं इतनी भी बड़ी जल्दी नहीं है अपने को आल राइट तो हम आ चुके अपने beacon को हेस्ट देने के लिए तो हेस्ट दे रहा हूं मैं इ इतना satisfying वाओ फूल वगेरा सब एकदम असानी से माइन हो रहा है चलो तो आज की वीडियो के लिए गाइस इतना ही हमने आज डाइमंड वीकन बनाया है और अगर तुमको इसी तरीके के और अच्छे अच्छे और बहुत बड़े प्रोजेक्ट देखने हैं तो प्लीज इस सब्सक्राइब बटन को दे मारो उस लाइक बटन को भी दबा देना इट रिली हैप्स में लॉट मेरे को बहुत अच्छा लगता है गाइस तुम जब हैल्प करते हो तो तुम लों किते अच्छे हो यार थैंक्यू फो वाचिंग और आल सी यू इन नेक्स वन पीस